दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, देश तो बड़े कारोबारी चलाते हैं और बड़े कारोबारियों को कभी नुकसान नहीं होता है। सरकार सरकार तो उनके हाथों कठपुतली होती है। सरकार को क्या चाहिए? बहुत सारा धन चाहिए जो राजनीति में झोंका जा सके और राजनीति में झोंक कर लोकतंत्र का राग अलापा जा सके और उसके बाद सत्ता बरकरार रखी जा सके। देश तो कारोबारियों के हाथ रहता है और कारोबारी को नुकसान ना हो तो सब कुछ वही तय करते हैं। उन्हें पता होता है किस बाजार में किस उत्पाद की कितनी कीमत वसूली जा सकती है। गरीब हो सकता है उसमें पिसता चला जाए, मिडिल क्लास यानी मध्यम वर्ग हो सकता है उसमें उसके माथे से हमेशा पसीना चूता हुआ दिखाई दे, जिसके कंधे पर परिवार को ढोने का बोझ हो। और इन परिस्थितियों में कारोबारी जब देश चलाते हैं तो देश की स्थिति बैंकों के जरिए हो या फिर अंतर्राष्ट्रीय तौर पर व्यापार के जरिए हो, उनकी चांदी रहती है। ये अलग मसला है। इस देश के लोग जिनकी पूंजी अलग-अलग जगहों पर जमा होती है वह धीरे-धीरे खाली होती है और सरकार बहुत ही सलीके से जो मुनाफे वाले प्रतिष्ठान होते हैं उनको खोखला बनाना शुरू कर देती है और उसका लाभ इन्हीं बड़े कारोबारियों को मिलता चला जाता है। आइए जरा आज इसको डिकोड करने की कोशिश करें, क्योंकि कल 1 अप्रैल है और 1 अप्रैल से आपकी जिंदगी में बहुत सारे बदलाव आने वाले हैं। आप कहेंगे जिंदगी जीने का सलीका बदल जाएगा। जी नहीं, आपके ऊपर बोझ बढ़ जाएगा और सरकार जानती है बिना पैसे के वह भी टिक नहीं पाएगी और बोझ के तौर तरीके इस देश के कारोबारी तय करते हैं। जगह-जगह पर आपको और ज्यादा Tax देना होगा। जिंदगी का जो भी पैसा जहां जुगाड़ करके आपने रखा है या फिर बैंकों से लोन लिया है, वह लोन भी बढ़ जाएगा और जो जुगाड़ पैसा करके रखा है उसकी कीमत भी घट जाएगी, क्योंकि यह देश कारोबारी चलाते हैं और कारोबारियों की फहरिस्त में कोई नाम छुपा हुआ नहीं है। आपके जहन में अडानीज आ सकते हैं, अंबानीज आ सकते हैं, आदित्य बिरला आ सकते हैं, टाटा आ सकते हैं, वेदांता के अग्रवाल आ सकते हैं, कई नाम आपके साथ आ सकते हैं। लेकिन जब आप गिनना शुरू करेंगे तो बड़े कारोबारियों की तादाद 10 से ज्यादा बढ़ नहीं पाएगी। तो 140 करोड़ के देश को चलाने का ठेका सरकार बड़े कारोबारियों के हाथ में सौंप चुकी है और जो असर आपकी जिंदगी में पड़ने वाला है और इस देश के भीतर जो लूटपाट कारोबारियों के जरिए सरकार की मोहर के साथ लगती चली जाती है, उसका कच्चा चिट्ठा आज समझ लीजिए। क्योंकि सरकार जो भी ऐलान करती है वो ऐलान सिर्फ ऐलान तो नहीं होता है। सरकार जो भी कहती है उसका कहना सिर्फ कहना तो नहीं होता है। और कल्याणकारी शब्द इस दौर में डिक्शनरी से गायब हो चला है।
और ये एक ऐसा शब्द था जिसके जरिए इस देश के भीतर में सरकार ही नीति बनाती थी, वही लागू करती थी, वही तय करती थी। लेकिन नई परिस्थितियां हैं और जो भारत के भीतर सुधार है उसका असर कल से आपके जीवन में क्या करने वाला है और उसका क्या उपाय हो सकता है, यह तो दूर की गोटी है। क्योंकि जिस देश के भीतर फाइनेंशियल बिल बिना बहस के पास हो जाए, यानी संसद में उस दिन फाइनेंशियल बिल पास हुआ जिस दिन rahul gandhi का घर छीन लिया गया और संसद ठप पड़ी हुई थी, लेकिन उस शोर शराबे के बीच 24 मार्च को फाइनेंशियल बिल भी पास हो गया। उस फाइनेंशियल बिल के साथ जो बोझ आप पर पड़ने वाला है उसकी एक बड़ी लंबी फेरिस्त है। आप सोचिए कि दवाइयों की कीमत भी कल से बढ़ जाएगी, जो पेन किलर्स हैं, जो एंटी इन्फेक्टिव यानी एंटीबायोटिक के आधार पर भी जुड़ते हैं और एंटी इन्फेक्टिवस जिसको कहा जाता है उसकी कीमत भी बढ़ जाएगी, क्योंकि ड्रग कंपनियों को इजाजत दे दी गई, आप कीमत बढ़ा सकते हैं। जो टोल Tax जो आप सफर करते हैं उसमें जैसे दिल्ली से मेरठ जा रहे हैं तो 10% ज्यादा आपको देना पड़ेगा। महाराष्ट्र में सफर कर रहे हैं तो 18% ज्यादा आपको सफर में देना पड़ेगा टोल Tax में, क्योंकि महाराष्ट्र राज्य सड़क विकास निगम ने एक्सप्रेस नियंत्रण जो राजमार्ग है उसमें 18% की बढ़ोतरी कर दी। तो देश भर में यह होगा, जिसका जिक्र बार-बार हो रहा था कि पैन और आधार को जोड़ लीजिए, यह पिछले बरस से आपने शोर सुना होगा। सरकार ने तारीख बढ़ा दी थी और इस बार पता चला कि तारीख इसलिए बढ़ाई थी क्योंकि जब आप उसको जिस पोर्टल पे करने जाएंगे वहां पर 1000 रुपए फाइन के तौर पर लिया जा रहा है, यानी जब की बढ़ाई गई थी तारीख तब नहीं बताया गया था, लेकिन जैसे ही आप पैन कार्ड और आधार को जोड़ेंगे 1000 रुपया फाइन आपको वहां पर जमा करना पड़ेगा। लूट के कई तरीके हैं, ये तो छोटे मोटे तरीके हैं। इसमें यूपीआई ट्रांजैक्शन पर जो मर्चेंट है अब उस पर 2000 रुपए से ज्यादा में 1.1% सरचार्ज देना पड़ेगा। कोई भी यूं ही सरचार्ज नहीं देता है, वो कहीं से वसूलता ही है और वसूली तो जनता से ही होती है। इस दायरे के भीतर में जो गाड़ियां हैं अब वह भी महंगी हो गई। जो बाहर से साइकिल और बाहर से गाड़ी आ रही है विदेश की, वह पूरी कॉस्टली हो गई। और इन सब के बीच जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है जो 5 लाख से अधिक की जो एनुअल प्रीमियम यानी साल भर में एक बार जो प्रीमियम देते हैं, वह भी अब Tax के दायरे में आ गया, यानी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी आपके Tax के दायरे में 5 लाख से ज्यादा होने पर। इतना ही नहीं, सरकार तो बड़े-बड़े चेहरों के साथ म्यूचुअल फंड का अपने तौर पर प्रचार करती है कि पैसा लगाइए तो यही लगाइए। तो म्यूचुअल फंड पर जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स के तौर पर अब उस पर भी Tax लगेगा, कल तक नहीं लगता था, अब वह भी Tax के दायरे में आ गया।
जो सीमा शुल्क होता है, जो कस्टम होता है, वह गोल्ड पर बढ़ गया, वह चांदी पर बढ़ गया, सोने चांदी दोनों पर बढ़ गया। कीमत तो बढ़ी जाएगी, तो कीमत बढ़ी हुई वसूल आपसे की जाएगी, क्योंकि पांच परसेंट टैक्स उस पर भी बढ़ गया है। हर बरस अप्रैल के महीने में एलपीजी सिलेंडर जो होता है उसकी कीमत निर्धारित होती है, जो हमेशा बढ़ती है, तो वो बढ़ने वाली है, वह भी बढ़ जाएगा। और एक लंबी फहरिस्त है जो इलेक्ट्रिक के वाहन होंगे उसकी कीमत बढ़ जाएगी। डॉक्टरी के क्षेत्र में जो एक्सरे मशीन ली जाती है उसका इस दौर में बहुत उपयोग हो रहा है और ग्रामीण क्षेत्रों में कहीं ज्यादा उपयोग होने लगा है, तो एक्सरे की मशीन की कीमत भी बढ़ा दी जाए, तो यह भी फैसला हो गया कि इसको भी बढ़ाया जा रहा है। यानी रसोई में चिमनी लगानी हो उसकी कीमत भी बढ़ गई और सिगरेट पीने वालों के लिए भी कीमत बढ़ गई। सवाल उसके आगे का है। सवाल सबसे बड़ा यह है कि जो आप कर्ज लेते हैं उसमें रेपो रेट 0.25% बढ़ने की स्थिति में लगभग हरी झंडी आरबीआई दे चुका है। जो बैठक होने वाली है, जो फर्स्ट वीक में अब बैठक शुरू होगी अप्रैल में, उसमें 0.25 यानी 25% बेसिक पॉइंट जो बढ़ेंगे, तो ये पहली बार भारत के भीतर में हाईएस्ट रेपो रेट बढ़ेगा जो 6.75 पर आ जाएगा। रेपो रेट बैंकों का खेल है जी नहीं, बैंक में तो आप ही का पैसा है, आप किस चीज का लोन लोगे? होम लोन लोगे, आप कार के लिए लोन लोगे, आप पर्सनल लोन लोगे, सभी की ईएमआई बढ़ जाएगी और जो पहले लिए हुए थे उस प्रोसेस में और बढ़ जाएगी। बचिएगा कैसे? और ऐसा नहीं है कि इस देश के भीतर में महंगाई को लेकर आरबीआई ने कोई नए नए निदान निकाले हों और सरकार के पास कोई पॉलिसी हो, कुछ भी ऐसा नहीं है। ये तो सरकार के लूट के तौर तरीके हैं जिसमें पॉलिसी के जरिए आपको चीजें नजर आती है और रिजर्व बैंक कहता है देखिए अमेरिका के सेंट्रल बैंक और फेडरल बैंक ने नहीं बढ़ाई क्या, हम भी बढ़ाएंगे। तो हम क्या अमेरिका हो गए, या हम विकसित देश और विकासशील देश के बीच खड़े हैं, या हम गरीब देश हो गए हैं? इन परिस्थितियों के भीतर जरा समझिए कि पूरे 2022 में मई 2022 0.4% रेपो रेट बढ़ता है, जून में 0.50% बढ़ता है, अगस्त में 0.50% फिर बढ़ता है, सितंबर में 5.0, 0.50 फिर बढ़ता है, दिसंबर में 0.35% फिर बढ़ता है और बीते फरवरी में भी तो 0.25% बढ़ा था और इस बार भी माना जा रहा है 0.25% बढ़ेगा। यानी कर्ज लेना आपके लिए महंगा हो जाएगा। अगला सवाल आपके जहन में जरूर आना चाहिए, कर्ज लेना हमारा महंगा होता है, लेकिन जो इस देश को लूट ले रहे हैं, जो बड़े कारोबारी हैं और जिनका रुतबा इस देश में चार्टर्ड में घूमने का है, उन पर क्यों नहीं लगाम लगाई जाती है? तो देश तो वही चला रहे हैं, तो उन पर लगाम कैसे लगेगी? और इस देश के भीतर में जो बचे हुए थे उनकी परिस्थिति इतनी नाजुक हो गई कि इस देश में लगभग 8,80,000 बिलियनियर्स जो थे वह देश छोड़कर बीते 8 बरस में चले गए।
क्योंकि वो जान गए इस देश के भीतर बड़े कारोबारी है नहीं और छोटे कारोबारी या मध्यम कारोबारी हैं, लेकिन सरकार से आपका राब्ता नहीं है तो आप कितने दिन खींच पाएंगे। और अगर आप खींच रहे होंगे तो आपसे वसूली भी तो सरकार ही शुरू करेगी। पैसा तो सरकार को चाहिए। सरकार मतलब पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी और सरकार मतलब जो सत्ताधारी पार्टी है। और इसीलिए भारत के चुनाव महंगे होते हैं और उस महंगे चुनाव के पीछे जो पैसा आता है वो पैसा आप ही से रोटेट करके आप ही को डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर कर दिया जाए या फिर चुनाव के वक्त घर घर कितने कितने नोट बांट दिए जाए, सब कुछ इस देश के भीतर में खुले तौर पर चलता है। लेकिन अब यहां पर जरा समझिए, इसका कच्चा चिट्ठा एक हमने निकालने की कोशिश की कि राज्यसभा के भीतर देश के वित्त मंत्री ने जवाब दिया था तेरह तारीख को, तेरह दिसंबर दो हज़ार बाईस को। उन्होंने जो जानकारी दी थी कि एनपीए कितना है, एनपीए का मतलब यह होता है कि जो पैसा लिया गया और वो नहीं लौटा पाने की स्थिति में है, उसकी जानकारी निकल कर आई थी अड़तालीस लाख इक्कीस हजार करोड़ रुपए। और जो उसमें रिटर्न ऑफ किया गया था, सरकार ने जो माफ कर दिया था वो बाईस परसेंट से ज्यादा का था। यानी अगर आप दो हज़ार बाईस को उसके दायरे में ले आएंगे तो आपको जानकर हैरत होगी कि इस देश के भीतर में लगभग छियासठ सड़सठ लाख करोड़ रुपया नॉन परफॉर्मिंग एसेट के तौर पर है जो बैंकों के जरिए दिया गया और वो रिटर्न नहीं हो पाया। उसके अलग-अलग दायरे चुने गए, वो एनसीएलटी हो सकता है, वो आईबीसी हो सकता है, कुछ को कहते हैं सरकार कहती है हमने वसूल कर लिया, हम उसका डाटा भी बताएंगे। जो सरकार कहती है वो कितना झूठ फरेब या लूट पे जुटा हुआ है यह भी जरा परखिएगा। लेकिन बैंकों के जरिए जो माफ किया गया वह तकरीबन बनता है चौदह लाख पचास हजार करोड़। आपके जहन में होना चाहिए, दिसंबर के महीने में जानकारी दी गई थी कि उससे पहले मार्च तक हमने लगभग दस लाख करोड़ रुपया माफ कर दिया है। उस औसत को अगर समझना शुरू कीजिएगा, और मौजूदा वक्त आज फाइनेंशियल ईयर का आखिरी दिन है, आज के दौर में आइएगा तो ये साढ़े चौदह लाख करोड़ सरकार रिटर्न ऑफ कर चुकी है। और बड़े कॉरपोरेट लोन जो आठ साल में नहीं लौटा पाए और उसको साइफन ऑफ कर दिया गया, जो निकाल दिया गया, वह अकेले बारह लाख करोड़ का है। और इसके दायरे में क्या होता है, जो बैंक का बोर्ड हो, वहां पर तो जनरल मैनेजर बैठा हो, जो सीएमडी बैठा हो, पॉलिटिकल तौर पर इशारा होता है और वो चीजों को डेवलप कर देता है। और उसमें नब्बे दिन से लेके चार साल के बीच में यह एक यात्रा होती है कि नब्बे दिनों में आपने नहीं लौटाया तो आपको किस कैटेगरी में रखेंगे, फिर आपने एक सौ बीस दिनों में नहीं लौटाया तो किस कैटेगरी में रखेंगे। और ये कैटेगरी होते होते चार सख्त आती है और चार बरस के बाद ये मान लिया जाता है अब इसको माफी कर दो तो अच्छा, ये लौटाएगा तो नहीं। और वो कारोबारी होता है, और कारोबारी की ताकत इस देश में कितनी मजबूत है यह तो आप समझ गए होंगे अडानी कांड के बाद। हम उस पर भी आएंगे, लेकिन उससे पहले एक आईएमएफ की रिपोर्ट आई, आईएमएफ ने बताया भारत तो दुनिया में टॉप पर है जो बैंकों से कर्ज लेकर ना लौटाते हों, और दूसरी तरफ भारत के भीतर जो कर्ज लोअर क्लास किसान, एमएसएमई से जुड़ा हुआ शख्स या कोई पर्सनल लोन के तौर पर लेता है जो बहुत कम रकम देता है, वह लौटा देता है, उसका परसेंटेज एक लिहाज से ठीक है। लेकिन बड़े कारोबारी जो एनपीए के शक्ल में आते हैं और सरकार को रिटर्न ऑफ करना पड़ता है, इस रिपोर्ट ने बताया कि दरअसल कनाडा में बैंकों का जो एनपीए है वो 0.4% है, चीन के भीतर 1.7% है, मलेशिया में भी 1.7% है, इंडोनेशिया आगे निकल गया 2.6% पे पहुंच गया, इटली और आगे निकल गया 3% पे पहुंच गया। रशिया के भीतर सत्ता का खेल चलता है और सत्ता के इशारे पर काम होता है, तो वहां वो बढ़ते बढ़ते 8.3% पे चला गया। और जो जवाब भारत के वित्त मंत्री के जरिए जो पार्लियामेंट में दिया गया दिसंबर 2022 यानी बीते साल के दिसंबर के महीने में, उन्होंने बताया जब मनमोहन सिंह जा रहे थे उस समय 4.1% एनपीए था, जो कि सबसे ज्यादा मैक्सिमम बढ़ा 2018 में 11.46% और 2018-19 के बीच बढ़कर यह 12% को भी पार कर गया। लेकिन पिछले मार्च में यह कम हो गया और अब यह 5.9% है। क्यों? क्योंकि हमने माफी कर दी। और सितंबर तक का डाटा निकाला गया तो पता चला फिर से ये 6.5% हो गया है। ये कौन सी स्थितियों के बीच कैसे खेल चलता है? क्योंकि जिस लिहाज से एनपीए बढ़ा है, अगर आप ध्यान दीजिए तो मनमोहन सिंह के दौर में 2,51,000 करोड़ और 2018 में जब हाईएस्ट पे था, 4 बरस में 4 गुना ज्यादा 9,63,000 करोड़। और जो माफी दी जाती थी मनमोहन सिंह के काल में और जो मोदी काल में जो माफी दी गई बैंक की किताब ठीक करने के लिए, आज भी बैंक के फाइनेंशियल ईयर का आखिरी दिन है तो बुक ठीक की जाती है और उसी बुक में ठीक करने में बताया जाता है अच्छा इतना एनपीए इसको माफ कर दीजिए, छोड़िए इसको, इसको बट्टे खाते में डाल दीजिए, बाद में देखिएगा कैसे वसूली होनी है, कब होनी है, छोड़िए इसको, बुक ठीक रखिए क्योंकि हमको डाटा रखना है देश के सामने। किताब है हमारे पीछे अरविंद सुब्रमण्यम की। अरविंद सुब्रमण्यम जो सरकार के एडवाइजर रहे हुए थे, अरुण जेटली के वक्त में थे, इन्होंने इसमें बड़ा शानदार तरीके से बताया साथ सरकार डाटा मैनेज कैसे करती है, छोड़ के चले गए। जब अरुण जेटली जी का निधन हुआ उसके बाद ये छोड़ के चले गए, लेकिन गड़बड़ियां शुरू हो चुकी थी, गड़बड़ियां बहुत रफ्तार से चल रही थी और होते होते स्थिति कितनी नाजुक हो गई इसका कई रूप आपके जहन में आएगा, लेकिन एक रूप यहां पर हम बताएं जब इसका असर पड़ता है तो देश की हर योजना पर असर पड़ता है और इस देश के भीतर में जितने भी प्रोजेक्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े चल रहे हैं वो लेट होने लगते हैं। पैसे की तंगी होगी, भूमि अधिग्रहण करने में मुश्किल होगी, कहीं पे कुछ क्लियरेंस नहीं मिल रहा होगा, कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट यानी वही पैसे का ट्रांसफर नहीं हो पा रहा होगा। इस चक्कर में जो प्रोजेक्ट्स थे 1418 टोटल प्रोजेक्ट्स थे, ये सरकार का डाटा है, उसमें से 346 इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े प्रोजेक्ट थे, ये सभी लेट हो गए हैं। दरअसल 72 प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो लगभग एक साल तक लेट हुए हैं, 171 ऐसे हैं जो कि लगभग दो साल तक लेट हुए हैं, 355 ऐसे हैं जो पांच साल तक लेट हुए हैं और 125 ऐसे हैं जो पांच साल के बाद भी पूरे कैसे होंगे, कैसे होंगे, किस रूप में होंगे। ये 823 ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनका एवरेज लेट टाइम निकालिएगा तो 38 महीने का निकलेगा। और इसका असर क्या होता है? 38 महीने यानी तीन साल दो महीने। इसका असर क्या होता है? इसका असर यह हुआ कि जो कीमत निर्धारित थी वह कीमत निर्धारित वक्त में पूरी होती तो तकरीबन बीस लाख अड़तीस हजार करोड़ रुपए खर्च होता। लेकिन एंटिसिपेटेड अब कहा जा रहा है कि अगर मान लीजिए जो आज की तारीख में जितना लेट मान रहे हैं अब ये चौबीस लाख चौरासी हजार करोड़ होगा, तो यानी चार लाख छियालीस हजार करोड़ का बोझ इसी देश की जनता पर वसूली कैसे होगी? यह सवाल इसलिए बड़ा हो जाता है क्योंकि सरकार जब जिक्र करती है हमने बहुत काम किया है, किस रूप में किया है, तो हमें लगता है सरकार ने जो जानकारी 21 मार्च को ही पार्लियामेंट के भीतर दी उसको परखना चाहिए। उसको इसलिए परखना चाहिए क्योंकि 2017-18 में पहली बार प्रधानमंत्री ने छाती ठोक कर कहा था कि दरअसल हमने शेल कंपनियां इस देश में तीन लाख काम करती थी और देखिए किस तरीके से नोटबंदी के बाद दो लाख दस हजार शेल कंपनियां बंद कर दी गई। जनता को अच्छा लगा सुनने में, लेकिन ये मार्च 2023 में जो जवाब दिया गया उसमें कहा गया हमें कोई जानकारी नहीं है शेल कंपनियों के बारे में, हम जानते ही नहीं हैं। और इस दायरे को जब उन्होंने कहा तो उसके बाद मामला आया कि सरकार जवाब तो दे, पनामा पेपर था, पैराडाइज पेपर था, इतने लीकेज होकर आ रहे थे, उसमें कितनों को वसूला। सरकार ने फिर ताल ठोकी और कहा तेरह हजार आठ सौ करोड़ रुपए हमने वसूल किए हैं। ये पनामा और पैराडाइज लीक्स पेपर का जो जिक्र था, इसकी रकम जो बताई गई थी उस समय वह तकरीबन दो लाख करोड़ से ज्यादा की थी। सरकार ताल ठोक रही है तेरह हजार आठ सौ करोड़ पे। एचएसबीसी अनडिस्क्लोजर इनकम जो थी सरकार ने ताल ठोकी कि देखिए हमने एक हजार दो सौ चौरानवे करोड़ की पेनल्टी लगा दी और आठ हजार चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए वसूल कर लिए। लेकिन जब एचएसबीसी के अनडिस्क्लोज इनकम का जिक्र था तो उसमें एवरेज जो माना गया था वो तकरीबन माना गया था कि सवा लाख करोड़ के लगभग का खेल है।
वसूली कितनी है? आठ हजार चार सौ अड़सठ करोड़। तो ब्लैक मनी को लेकर सरकार ने कहा कि हमने 408 केसेस को सुलझाया और tax डिमांड जो उनसे की पंद्रह हजार छह सौ चौंसठ करोड़ की की। अब यहां पर दूसरा सवाल आता है कि जो अनडिस्क्लोज फॉरेन एसेट था उसमें भी सरकार ने एक आंकड़ा दिया 648 का, लेकिन अगर आप 2014 तक के पन्नों को ही बंद कर दीजिए और सोचिए कि तब तक कितने ब्लैक मनी को लेकर जो सरकार ने एक बंद लिफाफे में लिस्ट सौंपी थी सुप्रीम कोर्ट के भीतर, और जैसे ही सत्ता बली और उसके बाद कहा गया हमने एसआईटी बना दी है, तकरीबन इस देश के भीतर के जिन लोगों की तादाद थी वो लगभग 8000 से ज्यादा थी। लेकिन हम लोग तो अगर देश और विदेश के केसों में उलझ जाएं तो 1000 केस भी नहीं आए, सरकार जो कह रही है। वसूली, लोगों से सामना करना और इन सब के बीच मुश्किल हालात इस देश को कारोबारी अगर चला रहे हैं तो आखिरी बात ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि बोझ आप ही पर पड़ना है। लूटपाट इसी देश के भीतर होनी है, बड़े कारोबारियों का हित इसी देश के भीतर साधा जाना है, तो बड़े घरानों का दबदबा और देश के कारोबार में बड़े कारोबारी समूहों की सबसे बड़ी हिस्सेदारी अगर इकोनॉमिक रिफॉर्म के बाद से चलें तो दुगने से ज्यादा उनकी हिस्सेदारी इस दौर में बढ़ गई। और बढ़ते बढ़ते जो कंपनियों की खरीद होती है, जो मर्जर होता है, जो अधिग्रहण किया जाता है, जो कंपनियां बीमार हो जाती हैं उनको कैसे एनसीएलटी और आईबीसी के जरिए उनको सौंप दिया जाता है, इस दायरे में आएंगे तो इस देश के भीतर में जो कहा जाता था कि बड़े कारोबारियों के हाथ में देश रहेगा, तो इस देश में प्रतिस्पर्धा कभी नहीं आएगी। और बड़े कारोबारी खुद को जो 8-10 होंगे नेशनलिस्ट ही बताएंगे, क्योंकि सरकार नेशनलिज्म के तहत ही तो सारे धंधे करेगी। तो क्या एक ऐसी परिस्थिति है कि जब आप सत्ता में रहें तो राष्ट्रवाद की घुट्टी कुछ इस तरीके से पिएं और पिलाएं कि कारोबारी जो मुनाफा कमा रहा है उसका मुनाफा भी राष्ट्रहित में लगने लगे और राष्ट्रवाद उसके साथ जागृत हो जाए? यह इसलिए सवाल है क्योंकि जो नेशनल चैंपियन कंपनियां बनती है ना, वो बड़ी तेजी से ओवर लेवरेज हो जाती है और फिर जब धराशायी होती है तो क्या होता है, ये अडानी कांड में नजर आया। 12, 13, 14 लाख करोड़ स्वाहा हो गए। किसके डूबे? निवेशकों के डूबे, बैंक के डूबे, इस देश के पब्लिक सेक्टर ने जो पैसा लगाया था उसके डूबे। इन परिस्थितियों के भीतर अगर देश की इकोनॉमी को नुकसान पहुंचा, जिम्मेदारी कौन लेगा, कैसे ली जाएगी? तो कल से जो बोझ पड़ने वाला है उसके ठीक समानांतर इस बात को ध्यान में रखना ही पड़ेगा कि इकोनॉमी के भीतर की लूटपाट उस राजनीति से हटकर होती है जो राजनीति हंगामे और शोरगुल के बीच अपनी ताकत का एहसास कराती है। लेकिन जब आप पूंजी को हड़पना शुरू करते हैं तो देश गरीब होते जाता है। और यही वो वजह है कि इस देश को 5 किलो अनाज देने का खर्चा सिर्फ दो से ढाई लाख करोड़ रुपए सालाना है और दो से ढाई लाख करोड़ रुपए की लूट बड़े कारोबारी चुटकी बजाकर कर लेते हैं इस देश के भीतर, और राष्ट्रीय संपत्ति की लूट हो जाती है। और उसको इसलिए लूट नहीं माना जाता है क्योंकि उसमें सरकार का ठप्पा लगा होता है, जिस सरकार को हमने और आपने ही चुना है। और उस सरकार कहती है आप ही ने तो चुना है, पांच साल की सारी ताकत तो हमें दे दी, तो सारी ताकत जब है तो हम ही सबसे बेस्ट जज हैं, हम ही सबसे बेस्ट ब्यूरोक्रेट हैं, हम ही सबसे बेस्ट एडिटर हैं। तो जनता ने हमको चुना है, आप तीनों को चुनाव लड़ने नहीं जाना है, हमको लड़ना है, तो हमारे हिसाब से चलिए, अन्यथा चलने नहीं देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।